नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस पियार रियस नहाप के साथ है आज 9 में है और इस वीडियो में चाच्चा करेंगे आज की जारखंड की पांच प्रमुक खबरों की सबसे पहली खबर आम दिनों की तरह सबजी बजार में जुट रही है लोगों की भीड, सोसल डिस्टे कर्मन से रोजाना नए पॉजिटिव मरेजों की संख्या बढ़ती जा रही है मृतिकों की संख्या भी थमने का नाम नहीं ले रही है ऐसे हालात में भी लोग सबजी बजार में सोसल डिस्टेंसिंग का खयाल रखते नजर नहीं आ रहे हैं यह लापरवाही लोगों पर ही भारी पर सकती है अगली खबर बड़ी रहात रिम्स के ऑंकोलोजी वाड में 25 गंभीर मरीज भरती 500 से ज्यादा ऑक्सिजन बेड्स खाली है रिम्स की वैवस्ता धीर धीर सुधर रही है दो दिन पहले यहां सीम ने ऑनलाइन 455 ऑक्सिजन युक्त बेड के 73 आईसीव डिपार्टमेंट में बने कोविड आईसीउ में 8 मरीजों को भरती कराए गया सभी का मौन कोविड टास्क फोर्स के सदक्स करते रहे अब गंभी संक्रमितों को भरती होने के लिए एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल तक नहीं भटकना होगा अगली खबर सो विधाएं मि तीन जगहों पर लगेंगे डिस्प्ले वोड हर घंटे पर परिजनों को मिलेगी मरीजों की जानकारी SNMCH में रविवार को कंट्रोल रूम शुरू हो जाएगा यानि की आज से इसकी शुरुवात हो रही है जिले की किसी सरकार इस्पताल में पहली बार ऐसी ववस्था की जा रही है इसके जर्ये मरीजों और उनके परिजनों को इलाज से संबंधित हर तरह की जानकारी मिल सकेगी अगली खबर आदू निक सुविधा, IIT Students का पोटल बताएगा देश भर में कहां कोरोना संक्रमितों के इलाज के लिए क्या संसाधन है कोरोना वाइरस का संक्रमितों देश भर में तेजी से फैल रहा है, संक्रमितों के इलाज के लिए संसाधन कम पड़ रहे है अस्पतालों में बेड से लेकर oxygen cylinder concentrators और दवाव की भी कमी है ऐसे में IT, ISM धनवाद के student की team ने एक पोटल तयार किया है जिससे देश भर में कोरोना संक्रमितों के इलाज में मदद में लेगी पोटल का बैब आडरेस है इसके जरी तुरंद पता चल सकता है कि कहां इलाज के लिए क्या सुविधाय उपलब्ध है ICU bed, oxygen, remresivir, plasma, pulse, oximeter तैसे जरुवत की तमाम चीजों की उपलब्ध का पता इस पोटल से पता चल सकेगा अगली कबर कि जारखंट में उडिसा जा रही थी बारात बॉर्डर पर पुलिस ने दूलहे से मांग ली है जानकारी नहीं दे पाए तो वापस कर दी गई बारात आप जारखंट से उडिसा जा रहे हैं कोवेट की नेगेटिव रिपोर्ट नहीं है तो आपको घुसने नहीं दिया जाएगा ऐसे ही वाक्या कल रात को देखने को मिला जहां जारखंट के गुवा से ओडिसा के कुदलीबाद बारात ले जा रहे हैं दूलह सोनरामा ठठेरा को बारातियों समेत ओडिसा सीमा पर मोही पानी में तानात पुलिस ने कोवेट नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट नहीं होने के कारण वापस कर दिया बाद में बारात मनोहर पुट पहुची जहां कोवेट टेस्ट कराया गया इसके बाद उन्होंने ओडिसा जाने की अनुमती मिली हलाके इस दौरान बारात लगन के समय से दो घंडे देर पहुची वही बीते तीन दिनों में बारात को ओडिसा सीमा से लोटने की यह तीसरी घड़ना है फिलाल पांच परमो खबरों में आज इतना ही कल फिर मिलेंगे इसी वक्त चारकन की पांच परमो खबरों के साथ तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद